हलो फ्रेंट्स आप सबका मेरे चनल फूट फेस्ट विद फैमिली एंड फ्रेंट्स में स्वागत है अच्छा मौसम हो तो बच्चे हो या बड़े सभी को भूख लगती ही लगती है तो आज मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ ऐसा टेस्टी किस्पी और मज़ेदान अस्ता जिसे आज हम दो आलों से बनाएंगे और अगर अभी तक आपने मेरे चनल को सबस्क्राइब नहीं किया है तो अभी कर लीजिए जिसे के आप मेरी नई रेस्पी को सबसे पहले देख सकें और इस रेस्पी का नाम है क्रिस्पी पोटेटो फ्राइस तो चलिए शुरुआत करते हैं क्रिस्पी पोटेटो फ्राइस बिनाने के लिए सबसे पहले हमने लिए हैं यहाँपर दो उबले हुए आलू और इन्हें अच्छे से मैश कर लिया है मैंने यहाँ पर इन्हें फोर्क से मैश किया है आप मैशर से भी मैश कर सकते है यह देखिए हमारे आलू अच्छे से मैश हो गए है फिर इसमें मैंने डाला है यहाँ पर एक चमबर चिली फ्लेक्स नमक स्वाधानसार और थोड़ा सा धनिया पत्ती बारी कटी हुई और टू टेबल स्पून कॉन फ्लार आप चाहें तो इसमें बारी कटी हुई हरी मिर्ची और लाल मिच पॉडर भी आड़ कर सकते हैं पर मुझे बच्चों के लिए बनाना है इसलिए मैंने नहीं डाला है और ये देखिए आप हमेंसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे और फिर इसके तीन या चार गोले बना लेंगे और चकले पर या किसी बेस पर एक दोबूने ओल की लगाकर उन्हें हम पटेटो मिक्स का एक गो और फिर बीच में से इस तरीके से चाको की हैल्प से हम कट लगा लेंगे और सारे पीसिस इस तरह से तयार कर लेंगे फिर हम एक बोल लेंगे और उसमें एक एक तोड़कर निकाल लेंगे और उसे इच्छे से मिक्स कर लेंगे और फिर काटे हुए पीसिस को step by step पहले एग में टिप करेंगे फिर उस पर bread crumbs लगा कर फ्राई करने हम गर्म तेल में डाल देंगे यह देखिए bread crumbs इस पर अच्छे से लग गया है और अब हम इसे गर्म तेल में फ्राई करने डाल देंगे और इसी तरीके से भागे के सारे फ्राई भी हम तैयार कर लेंगे और इसी तरीके से हम bread crumbs लगा कर इन्हें हम medium गर्म तेल में एक एक करके हम किस भी potato फ्राई डालते जाएंगे और शुरुवात में तेल बहुत ज़्यादा गर्म नहीं होना चाहिए ये और बीच विच में हम इस तरीके से इसे पलटते भी रहेंगे शुरुवात में तेल बहुत ज़्यादा गर्म नहीं होना चाहिए और नहीं बिल्कुल ठंडा होना चाहिए और इस तरह से गर्म तेल में potato fries हम डालते जाएंगे ज़्यादा ठंडे तेल में डाल देंगे तो ये फूल नहीं पाएंगे और तेल पी लेंगे और बहुत गर्म तेल में डालने पर ये बहुत जल्दी लाल हो जाएंगे और अंदर तक सिक नहीं पाएंगे तो इन्हें मीडियम गर्म तेल में ही डालें और जितनी कड़ा ही या पैन में जगा है उसी हिसाब से हम पीसिस डाल देंगे और फिर वीचिश में पलटते भी जाएंगे जिससे के दों तरफ से क्रिस्पी हो जाएंगे बस जैसे ही इनमें गोल्डन कलर आ जाएगा और लगेगा के क्रिस्पी हो गए है तो इन्हें हम निकाल लेंगे और ये देखिए कितना अच्छा कलर आया है और हमारी फ्राइज एकदम फूल भी गए हैं और अब हम इने एक प्लेट में सर्व कर लेंगे ये देखिए ये कितने यम्मी और मज़ेदार लग रहे हैं और ये देखिए मैं आपको इसे अंदर से भी खोल कर दिखाती हूँ ये देखिए अंदर से कितने सॉफ्ट है और बहार से एकदम क्रिस्पी तो बस अब आप भी इने बनाईए और इंजोई कीजिए और बने रहे हैं मेरे साथ इसी तरिके से मैं लेकर आती रहूँगी आपके लिए यम्मी रेस्पीज और मेरे चरह को लाइक करना और सब्सक्राइब करना ना भूलिए थैंक यू